Welcome back to clean news MP. चलिए देखते हैं मध्य प्रदेश की 25 फटाफट बड़ी खबरों को। इससे पहले आप न्यूज को कहां से देख रहे हैं हमें कमेंट में जरूर बताएं। साथ ही वीडियो को लाइक करना बिल्कुल ना भूलें। mp board परीक्षा में इन बातों का रखें खास ध्यान, नोट कर लें बोर्ड की गाइडलाइंस। परीक्षा केंद्र पर सभी परीक्षार्थियों की थर्मल स्क्रीनिंग की जाएगी, इसलिए परीक्षार्थियों को सुबह आठ बजे तक एग्जाम हॉल में पहुंचना होगा। परीक्षा शुरू होने के पंद्रह मिनट पहले से किसी भी छात्र को प्रवेश नहीं दिया जाएगा। अभिभावक छात्रों को कोविड नाइन्टीन संक्रमण से बचने के लिए बरती जाने वाली सावधानियों के बारे में जानकारी दें और इसका खास ध्यान रखें कि बच्चे बीमार ना हो। परीक्षा के दौरान यदि सरकार की ओर से कोई सार्वजनिक अथवा स्थानीय छुट्टी घोषित की जाती है तो परीक्षाएं यथावत कार्यक्रम के अनुसार ही होगी। सभी परीक्षार्थियों को एग्जाम हॉल में साढ़े आठ बजे तक पहुंचना होगा। आठ पैंतालीस के बाद किसी भी छात्र को प्रवेश नहीं दिया जाएगा। परीक्षा शुरू होने से दस मिनट पहले उत्तर पुस्तिका एवं पांच मिनट पहले प्रश्न पत्र वितरित कर दिए जाएंगे। प्रधानमंत्री Narendra Modi Indore में जारी करेंगे विशेष डाक टिकट, मेहमानों के लिए बना विशेष कॉल सेंटर। Indore में आठ जनवरी से आयोजित होने वाले प्रवासी भारतीय सम्मेलन के लिए तैयारियां अंतिम चरण में है। सत्रहवें प्रवासी भारतीय सम्मेलन के मौके पर भारत सरकार विशेष डाक टिकट जारी करेगी। प्रवासी भारतीय सम्मेलन के दूसरे दिन यह डाक टिकट जारी किया जाएगा। नौ जनवरी को प्रधानमंत्री मोदी इस डाक टिकट को जारी करेंगे। प्रवासी भारतीय सम्मेलन के लिए केंद्र के निर्देश पर राज्य सरकार तैयारियों में जुटी है। Indore के सितारा होटलों ने सम्मेलन के लिए बुक होने वाले अपने कमरों का किराया भी कम कर दिया है। राज्य शासन की बड़ी तैयारी, CM Shivraj ने अधिकारियों को दिए निर्देश। मध्य प्रदेश में विकास कार्यों का दौर जारी है। लगातार हितग्राहियों की सुविधा के लिए सरकार द्वारा योजना के संचालन के निर्देश दिए जा रहे हैं। प्रदेश में जल जीवन मिशन द्वारा एक उपलब्धि हासिल की गई है। इसी बीच एक बार फिर से मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान द्वारा जल जीवन मिशन में स्वीकृति के लिए शेष रही परियोजना को शीघ्र स्वीकृत कर ग्राम को पानी पहुंचाने के निर्देश दिए गए हैं। CM Shivraj ने कहा है कि जनता के पैसे का सदुपयोग होना चाहिए। परियोजना के निर्माण में भ्रष्टाचार किसी भी कीमत पर बर्दाश्त नहीं किया जाएगा। metro station के काम के लिए तीन माह बंद रहेगा सुपर कॉरिडोर का एक हिस्सा। शहर में मेट्रो ट्रेन का काम तेजी से चल रहा है। अगले साल सितंबर में सुपर कॉरिडोर के जिस हिस्से में ट्रायल रन होता है उसमें स्टेशन भी बनाया जाना है। इसका काम तेजी से करने में ट्रैफिक बाधा बन रहा है, इसलिए अब सुपर कॉरिडोर के इस हिस्से को तीन माह के लिए बंद किया जाएगा। यहाँ के ट्रैफिक को सर्विस रोड पर डाइवर्ट किया जाएगा। यह शहर का एकमात्र ऐसा स्टेशन होगा जिसमें तीन पटरियां होंगी। दो पटरियों पर ट्रेनें क्रॉस होंगी, जबकि तीसरी पटरी से ट्रेन गांधीनगर डिपो में जाएगी। भर्ती प्रक्रिया तेजी से करने में जुटा रानी दुर्गावती विश्वविद्यालय। रानी दुर्गावती विश्वविद्यालय में रिक्त शैक्षणिक पदों को भरने की प्रक्रिया तेज हो गई है। गत दिवस समाज शास्त्र विषय के लिए चयन प्रक्रिया हुई। प्रशासन पहले ऐसे विभागों में शिक्षकों की भर्ती करना चाह रहा है जहां एक भी शिक्षक नहीं है। इसके बाद जिन विभागों में एक दो शिक्षक ही हैं वहां पर भर्ती की जाएगी। बैकलॉग शिक्षकीय पद के रिक्त असिस्टेंट प्रोफेसर के दो पदों के लिए साक्षात्कार के लिए देर शाम प्रक्रिया चली।
विनिवेशीकरण के बाद भी NMDC का रहेगा दखल, NMDC अपने पास रखेगा 10 फीसदी शेयर। नगरनार स्टील प्लांट के विनिवेशीकरण के बाद भी राष्ट्रीय खनिज विकास निगम लिमिटेड का दखल बना रहेगा। सार्वजनिक क्षेत्र की नवरत्न company NMDC steel plant NMDC steel limited में 10 फीसदी शेयर अपने पास रखेगी। विनिवेशीकरण की प्रक्रिया के लिए नियुक्त ट्रांजैक्शन एडवाइजर सरकारी क्षेत्र की company SBI capital market limited ने 1 दिसंबर को NMDC स्टील लिमिटेड के रणनीतिक विनिवेशीकरण के लिए पसंद की अभिरुचि जारी कर दिया है। छियानवे पेज के दस्तावेज में NMDC लिमिटेड और NMDC स्टील लिमिटेड दोनों कंपनियों के बारे में विस्तार से जानकारी दी गई है। इस राज्य में बनेगा सबसे सख्त यूनिफॉर्म सिविल कोड, केवल एक बीवी रखने की मिलेगी इजाजत। उत्तराखंड, गुजरात, हिमाचल प्रदेश की तरह अब मध्य प्रदेश की बीजेपी सरकार ने भी ऐलान कर दिया है कि वह राज्य में यूनिफॉर्म सिविल कोड लागू करने के लिए कमेटी का गठन करेगी। इस कोड के लागू होने के बाद सभी पुरुषों को केवल एक पत्नी रखने का अधिकार होगा और इससे ज्यादा बीवियां रखने वालों पर कार्रवाई की जाएगी। डिंडोरी पहुंचे CM Shivraj Singh चौहान ने कहा, मैं देश में समान नागरिक संहिता लागू करने का पक्षधर हूँ। इसके लिए हम मध्य प्रदेश में भी एक कमेटी बना रहे हैं जो लोग शादी जैसे पवित्र बंधन के नाम पर जनजातीय भाई बहनों की जमीन हड़पने का छल करते हैं। इस कानून के बन जाने के बाद ग्राम सभा ऐसे लोगों पर कार्रवाई कर सकेगी। नरोत्तम मिश्रा ने राहुल गांधी पर फिर साधा निशाना। मध्य प्रदेश में राहुल गांधी की भारत जोड़ो यात्रा अपने अंतिम दौर में पहुंच चुकी है। इस दौरान प्रदेश में भारत जोड़ो यात्रा को लेकर लगातार सियासत भी गर्मा रही है। कांग्रेस के प्रमुख प्रतिद्वंदी दल भाजपा के नेता लगातार इस यात्रा के बहाने राहुल गांधी समेत प्रदेश कांग्रेस के नेताओं पर भी निशाना साध रहे हैं। इनमें भाजपा के कद्दावर नेता और प्रदेश के गृह मंत्री नरोत्तम मिश्रा भी पीछे नहीं है। फिलहाल गुजरात चुनाव में व्यस्त नरोत्तम ने एक वीडियो जारी करते हुए राहुल गांधी और उनकी भारत जोड़ो यात्रा को एक बार फिर निशाने में लिया है। साथ ही उन्होंने समान नागरिक संहिता को लेकर कांग्रेस नेताओं से अपना रुख स्पष्ट करने के लिए भी कहा है। फरवरी में होगा खेलो इंडिया का आयोजन, जबलपुर कलेक्टर ने कहा रानीताल स्टेडियम को करे तैयार। फरवरी माह में रानीताल स्टेडियम में खेलो इंडिया का आयोजन किया जा रहा है। इसके पहले ही रानीताल स्टेडियम में जरूरी तैयारी पूरी कर ले। 25 जनवरी तक रानीताल खेल मैदान में फेज दो के कार्य पूर्ण कर ले। ये निर्देश कलेक्टर व स्मार्ट सिटी जबलपुर के सह chairman Saurabh Kumar Suman smart city द्वारा संचालित परियोजनाओं की समीक्षा बैठक में दिए। मेले में रोड टैक्स की छूट के इंतजार में वाहन खरीदना कम किया, नवंबर में आई गिरावट। परिवहन विभाग ने मेले से वाहन खरीदने पर रोड टैक्स में 50 फीसदी की छूट का प्रस्ताव शासन को भेज दिया है। इस छूट के प्रस्ताव का असर शहर में वाहन बिक्री पर दिखा है। लोगों ने छूट की स्थिति को देखते हुए नवंबर में कम वाहन खरीदे हैं। यही वजह है कि अक्टूबर की तुलना में नवंबर में कम वाहन रजिस्टर्ड हुए हैं और चार पहिया वाहन में पचास फीसदी तक की कमी आई है। वाहन में आई कमी के पीछे मेले की छूट मानी जा रही है। पचास फीसदी छूट से लोगों को वाहन पर काफी बचत होगी। चार पहिया पर बड़ी बचत है। 25 दिसंबर से ग्वालियर व्यापार मेला प्रस्तावित है। मेले को ध्यान में रखते हुए परिवहन विभाग ने 16 नवंबर को छूट का प्रस्ताव शासन को भेज दिया था। अभी छूट का प्रस्ताव शासन स्तर पर लंबित है।
भोपाल में फिर पेयजल संकट, सत्तर इलाकों में अगले दो दिन नहीं मिलेगा पानी। इस साल मध्य प्रदेश की राजधानी भोपाल में पेयजल संकट ने लोगों को खासा हलाकान कर दिया। पहले भीषण गर्मी में हुए पाँच दिनों तक पाइपलाइन में सुधार कार्य के चलते शहर के आधे से ज़्यादा इलाकों में पेयजल न मिलने से जनता सड़क पर उतर आई। वहीं बारिश में भी एक तरफ़ जल पलावन की स्थिति बनी, वहीं दूसरी तरफ़ पेयजल संकट ने लोगों के गले सुखा दिए। अब एक बार फिर ठंड में आने वाले दो दिन शहरवासियों के लिए मुश्किल भरे हो सकते हैं। दरअसल राजधानी भोपाल के सत्तर से अधिक इलाकों में दो दिन पानी नहीं मिलेगा। नगर निगम शनिवार और रविवार को मनुआवन टेकरी फ़िल्टर प्लांट की क्लियर वाटर ग्रेविटी मेन एवं फीडर मेन पाइपलाइन के लीकेज सुधारेगा। शिवनगर, लांबाखेड़ा, मालीखेड़ी समेत कई इलाकों में असर पड़ेगा। एक्शन में शिवराज मंच से माइनिंग ऑफिसर और सीएमएचओ को किया सस्पेंड। बैतूल ज़िले के कोन बकाजन में बीते दिन मुख्यमंत्री जनसेवा अभियान अंतर्गत स्वीकृति पत्र वितरण कार्यक्रम का आयोजन हुआ। इस मौके पर शिवराज एक्शन में नज़र आए और उन्होंने मंच से ही बैतूल ज़िले के माइनिंग अफसर को सस्पेंड करने के आदेश दे दिए। इसी के साथ बैतूल ज़िले के सीएमएचओ को भी तत्काल प्रभाव से सस्पेंड कर दिया है। बिजली की समस्या के लिए दो लोगों को जवाबदार बताते हुए पवन बारस्कर, जेई एमपीवी चीचली व जेई साई खेड़ा को भी तत्काल प्रभाव से सस्पेंड किया गया है। सीएम ने कहा कि गड़बड़ करने वाले नहीं बचेंगे, राज्य जनता का चलेगा। सीएम राइज स्कूलों से जुड़ेंगे नजदीकी स्कूल, शिक्षा विभाग का निर्णय। शिक्षा विभाग द्वारा संचालित किए जा रहे सीएम राइज स्कूलों के आसपास के स्कूलों को जोड़ा जाएगा। सीएम राइज स्कूल में विलय का निर्णय स्कूल शिक्षा विभाग ने लिया है। विद्यार्थियों के साथ ही स्कूलों में शिक्षकीय स्टाफ भी सीएम राइज स्कूलों में जोड़ा जाएगा। अभी तक सीएम राइज स्कूलों को संकुल व्यवस्था से पूर्णतः मुक्त रखा गया था। मध्य प्रदेश में खराब सड़कों पर नाराज़ हुए मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान, कही ये बात। मध्य प्रदेश की खराब सड़कों को लेकर मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान शुक्रवार को जमकर नाराज़ हुए। उन्होंने कहा कि प्रदेश में सड़कों की मरम्मत का कार्य समय सीमा में किया जाए। सड़कों की मरम्मत में संबंधित एजेंसी एवं ठेकेदार किसी भी तरह की लापरवाही नहीं करे। कार्यों में विलंब होने पर संबंधितों पर कड़ी कार्रवाई की जाएगी। अधिकारी नियमित रूप से सड़कों की मॉनिटरिंग करे। जन भावनाओं के अनुरूप सड़कें युद्ध स्तर पर ठीक कराई जाए। डिजिटल जीवन प्रमाण पत्र को बढ़ावा देने के लिए लाखों पेंशनर्स के लिए बने डीएलसी। कार्मिक लोक शिकायत और पेंशन मंत्रालय भारत सरकार के अंतर्गत आने वाले पेंशन और पेंशन भोगी कल्याण विभाग ने इस वर्ष केंद्र सरकार के पेंशन भोगियों के लिए डिजिटल जीवन प्रमाण पत्र को बढ़ावा देने के लिए एक राष्ट्रव्यापी अभियान की शुरुआत की। इस राष्ट्रव्यापी अभियान का उद्देश्य चेहरा प्रमाणीकरण तकनीक और डीएलसी के उपयोग को बढ़ावा देना है, जिससे पारदर्शिता और ईज ऑफ़ लिविंग को सुनिश्चित किया जा सके। सभी पंजीकृत पेंशन भोगी संघों, पेंशन वितरण करने वाले बैंकों, भारत सरकार के मंत्रालयों और सीजीएचएस केंद्रों को पेंशन भोगियों के ईज ऑफ़ लिविंग के लिए विशेष शिविरों का आयोजन करते हुए जीवन प्रमाण पत्र देने के लिए डिजिटल जीवन प्रमाण पत्र चेहरा प्रमाणीकरण तकनीक को बढ़ावा देने का निर्देश जारी किया गया।
1600 किलोमीटर का सफर कर कर्नाटक से एमपी लाए गए चार हाथी। मध्य प्रदेश को चार नए हाथी मिले हैं। कर्नाटक सरकार ने मध्य प्रदेश को ये हाथी सौंपे हैं। होशंगाबाद स्थित सतपुड़ा टाइगर रिजर्व के लिए ये हाथी लाए गए हैं। कर्नाटक से मध्य प्रदेश तक इन हाथियों को लाना आसान नहीं था, लेकिन सारा काम इत्मीनान से हो गया। कर्नाटक से मध्य प्रदेश लाए गए हाथियों की पहली खेप कल नर्मदापुरम पहुंच गई। सतपुड़ा टाइगर रिजर्व में ये हाथी आने से पार्क प्रबंधन की व्यवस्था पहले से बेहतर होगी। कर्नाटक के बंदीपुर टाइगर रिजर्व से चार हाथी कल सतपुड़ा टाइगर रिजर्व लाए गए हैं। एसजीआर की 22 सदस्यीय टीम चार दिन में करीब 1600 किलोमीटर का रास्ता तय कर सतपुड़ा के अंजना ढाना कैंप पहुंची। जयराम रमेश बोले, सिंधिया के लिए कर्ज माफी तो बहाना था, मंत्री पद और बंगले के लिए छोड़ी कांग्रेस। भारत जोड़ो यात्रा के कम्युनिकेशन हेड जयराम रमेश ने कहा, सिंधिया ने कांग्रेस इसलिए छोड़ी क्योंकि वे केंद्रीय मंत्री का पद और सफदरजंग में बंगला लेना चाहते थे। कर्ज माफी और संविदा कर्मचारियों की नियुक्ति का आरोप सिर्फ बहाना था। कर्मचारी पेंशनर्स के लिए अच्छी खबर, मिलेगा नए वेतनमान का लाभ, कैबिनेट ने दी मंजूरी। राज्य के विश्वविद्यालयों कॉलेज में कार्यरत कर्मचारी सहित सेवानिवृत्त शिक्षकेतर कर्मचारियों को सातवें वेतनमान का लाभ दिया जाएगा। कैबिनेट में इस प्रस्ताव पर स्वीकृति प्रदान की गई है। उच्च और तकनीकी शिक्षा विभाग द्वारा प्रस्ताव तैयार किया गया था, जिस पर वित्त विभाग की स्वीकृति प्रदान की गई थी। इसके बाद कैबिनेट की बैठक में इस पर मुहर लग गई है। अब एक जनवरी दो हज़ार सोलह से कर्मचारियों को सातवें वेतनमान का लाभ दिया जाएगा। कोरोना के दौरान भारत में अल्पसंख्यक सबसे ज्यादा हुए टारगेट, नाइजीरिया अफगानिस्तान से भी बुरी रैंकिंग। अमेरिका के think tank Pew Research Center ने एक स्टडी में बताया है कि कोरोना के दौरान भारत में धार्मिक आधार पर अल्पसंख्यकों को सबसे ज्यादा निशाना बनाया गया। प्यू रिसर्च सेंटर की इस स्टडी में भारत को सबसे बुरा प्रदर्शन करने वाले देशों की लिस्ट में पहले नंबर पर रखा गया है। इसमें कहा गया है कि साल 2020 में भारत दुनिया के उन देशों में सबसे ऊपर था जहां महामारी की आड़ में अल्पसंख्यकों को टारगेट किया गया। इसके लिए सोशल मीडिया पर कई मुहिम भी चलाई गई। युवाओं के लिए बड़ी खबर, केंद्र सरकार हर महीने देगी तीन हजार चार सौ रुपए, खाते में आएगा पैसा। केंद्र सरकार की ओर से गरीबों, किसानों, महिलाओं से लेकर आम जनता तक के लिए कई तरह की सरकारी स्कीम चलाई जा रही है, जिसके तहत आर्थिक सहायता से लेकर फ्री राशन समेत कई सुविधाएं दी जाती हैं। हाल ही में एक पोस्ट सामने आई है जिसमें दावा किया जा रहा है कि केंद्र सरकार युवाओं को हर महीने तीन हजार चार सौ रुपए देगी। इन दिनों सोशल मीडिया पर कई तरह की खबरें वायरल हो रही हैं, जिनको तेजी से शेयर किया जा रहा है। इन दिनों एक वायरल पोस्ट में दावा किया जा रहा है कि केंद्र सरकार प्रधानमंत्री ज्ञानवीर योजना के तहत युवाओं को हर महीने तीन हजार चार सौ रुपए दे रही है। राज्य शासन ने किया आईपीएस अधिकारियों के तबादले। मध्य प्रदेश शासन पिछले कुछ दिनों से लगातार अधिकारी कर्मचारियों के तबादला आदेश जारी कर रहा है। ये तबादले प्रशासनिक कार्य सुविधा की दृष्टि से किए जा रहे हैं, साथ ही व्यक्तिगत अनुरोध पर भी शासन तबादले कर रहा है। मध्य प्रदेश गृह विभाग ने आज शुक्रवार को एक तबादला आदेश जारी किया है। इस लिस्ट में चार आईपीएस अधिकारियों के नाम शामिल है। लिस्ट में उन्नीस सौ अट्ठासी बैच के आईपीएस अधिकारी कैलाश मकवाना, 1990 बैच के आईपीएस अधिकारी के टी वाईफे, उन्नीस सौ छियानवे बैच के आईपीएस अधिकारी योगेश चौधरी और उन्नीस सौ अंठानवे बैच के आईपीएस अधिकारी साजिद फरीद शापू के नाम शामिल हैं।
पीएम किसान की तेरहवीं किश्त की तारीख अभी से हुई कंफर्म। पीएम किसान निधि की तेरहवीं किश्त दिसंबर से मार्च के बीच में जारी की जानी है। सूत्रों का दावा है कि सरकार इस किश्त को 15 से 20 दिसंबर के बीच किसानों को देने का प्लान कर रही है। किसानों के खाते में हर बार की तरह इस बार भी पैसा डायरेक्ट बेनिफिट ट्रांसफर के जरिए भेजा जाएगा। हालांकि सरकार की तरफ से इस बारे में कोई भी आधिकारिक जानकारी नहीं दी गई है। आर्थिक तंगी से मुक्ति दिलाएगी पोस्ट ऑफिस की ये स्कीम, मिलेंगे तीस हजार रुपए। पोस्ट ऑफिस में निवेश करने वालों के लिए खुशखबरी है, क्योंकि रिटायरमेंट के बाद आने वाली पैसों की चिंता स्कीम से जुड़ने के बाद खत्म हो जाएगी। स्कीम के तहत खाता खुलवाने के लिए आपको चार लाख पचास हजार एक मुश्त जमा करने होंगे। इसके बाद आपकी उम्र साठ साल होने पर आपको दो हजार पांच सौ रुपए प्रति माह मिलने शुरू हो जाएंगे। यही नहीं, पोस्ट ऑफिस की स्मॉल सेविंग स्कीम से आप पांच साल बाद सारी रकम भी निकाल सकते हैं। इसके अलावा कई स्कीम में सिंगल पर ज्वाइंट दोनों प्रकार के अकाउंट आप खोल सकते हैं। यदि आप ज्वाइंट अकाउंट खोलते हैं तो निवेश दो गुना करने के बाद ज्यादा पांच हजार रुपए मंथली पा सकते हैं। वहीं आपको बता दें कि फिलहाल मंथली इनकम स्कीम में आपको छह दशमलव सात फीसदी तक रिटर्न मिल रहा है। मध्य प्रदेश में कब कब आएगी सर्दी, इस दिन से बढ़ेगी जोरदार ठंड। उत्तर भारत की तरफ से आ रही सर्द हवाओं के चलते प्रदेश में ठंड का असर दिखने लगा है। दिसंबर के पहले ही दिन ठंड का तेज असर देखने को मिला। हालांकि मौसम विभाग का कहना है कि अभी प्रदेश में एक हफ्ते तक ठंड का असर ऐसा ही रहेगा, लेकिन बाद में सर्द हवाओं का सितम पूरे प्रदेश में देखने को मिलेगा। ऐसे में दिसंबर में अच्छी ठंड देखने को मिलेगी। रूस से आने वाले कच्चे तेल के दाम 60 डॉलर प्रति बैरल तय करने की तैयारी। यूरोपीय संघ रूस से आने वाले तेल पर 60 डॉलर प्रति बैरल मूल्य की सीमा तय करने की तैयारी कर रहा है। इस कदम का उद्देश्य वैश्विक बाजारों में रूस से आने वाले तेल की आपूर्ति को जारी रखने के साथ ही यूक्रेन युद्ध के लिए धन जुटाने की राष्ट्रीय व्लादिमीर पुतिन की क्षमता को कमजोर करना है। यूरोपीय संघ के राजनयिकों ने इस हालिया प्रस्ताव की पुष्टि की है। तेल की कम कीमत तय करने के लिए सोमवार की समय सीमा निर्धारित की गई है। ये तो थी आज की 25 फटाफट बड़ी खबरें। अगर आपको न्यूज पसंद आई हो तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले। धन्यवाद।